Hello students, welcome to IGNOU Hindi classes. I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे BHDC 133 आधुनिक हिन्दी कविता के कुछ important and previous year questions. ठीक है, तो सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन है वो है भारतेंदु युगीन हिंदी काव्य की पृष्ठभूमि पर प्रकाश डालिए। ठीक है, और अगला क्वेश्चन हमारा है भारतेंदु युगीन हिंदी काव्य की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतेंदु काव्य की नवीन प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालिए। ये जो भी मैं आपको क्वेश्चंस करवा रही हूँ ये सारे जो हैं वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं, इंपॉर्टेंट भी हैं क्योंकि रिपीट तो भी होते हैं क्वेश्चन। ठीक है, अभी तक जितने भी एग्जाम हुए हैं IGNOU में इस सब्जेक्ट के, मैंने वो सारे ही क्वेश्चंस एक वीडियो में कवर कर लिए हैं। तो जितने भी अभी आप क्वेश्चन आगे देखने वाले हैं, जो भी आप देख रहे हैं, वो सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के हैं और इम्पॉर्टेंट भी हैं। तो आप इनको ना अच्छे से अपने एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। और एक बात भी मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि अगर आप चाहते हैं कि मैं इन क्वेश्चंस के आंसर्स भी आपको करवा दूँ तो उसके लिए मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना, ताकि मैं इनके आंसर्स भी आपको प्रोवाइड करवा दूँगी आने वाली वीडियोस में। ठीक है, अगर आपको आंसर्स चाहिए इन क्वेश्चंस के तो आप मुझे कमेंट करके बता देना कि हाँ आपको आंसर्स चाहिए। तो अभी हम अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं, वो है द्विवेदी युग की साहित्यिक प्रवृत्तियों का परिचय दीजिए। अगला क्वेश्चन है हमारा द्विवेदी युग के प्रमुख कवियों का परिचय दीजिए। इसके बाद है द्विवेदी युगीन हिंदी कविता विषय पर एक निबंध लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है छायावाद के प्रमुख कवियों और उनके रचना संसार पर प्रकाश डालिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है छायावाद की अंतर्वस्तु का विवेचन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंदी कविता के इतिहास में छायावाद का क्या महत्व है, स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट, राम नरेश त्रिपाठी के काव्य सौंदर्य का विवेचन कीजिए। नेक्स्ट है मैथिली शरण गुप्त के काव्य में चित्रित नारी सम्मान की भावना को रेखांकित कीजिए। नेक्स्ट है मैथिली शरण गुप्त की कविता में उपस्थित राष्ट्रीय भावना और समाज सुधार के स्वर की विवेचना कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हरिऔध के साहित्य की प्रमुख प्रवृत्तियों को रेखांकित कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जयशंकर प्रसाद की सौंदर्य चेतना को रेखांकित कीजिए। नेक्स्ट है जयशंकर प्रसाद के काव्य की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। नेक्स्ट है जयशंकर प्रसाद की प्रेम व्यंजना और सौंदर्य चेतना पर प्रकाश डालिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है निराला काव्य की अंतर्वस्तु को स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है महादेवी वर्मा के काव्य सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है महादेवी वर्मा के सृजनात्मक व्यक्तित्व का परिचय देते हुए उनकी मूल्य चेतना को स्पष्ट कीजिए।
अब हम कुछ टिप्पणियाँ देखेंगे जो कि एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। टिप्पणी जो होती है वो दस नंबर की आपसे पूछी जाती है। आ, मतलब आपको ऑप्शन दे दिए जाते हैं कि दो टिप्पणी आपको लिखनी है। टिप्पणी का जो क्वेश्चन होता है वो बीस मार्क्स का होता है और चार से पाँच आपको ऑप्शन दे दिए जाते हैं, उनमें से किन्हीं दो के ऊपर आपको टिप्पणी लिखनी होती है। तो सबसे पहले हमारे पास है महादेवी वर्मा की वेदना अनुभूति। मैंने यहाँ पे सिर्फ महादेव लिखा हुआ तो वहाँ पे महादेवी हो जाएगा, ठीक है, तो आप महादेवी कर लेना। और अगला है प्रताप नारायण मिश्र। इसके बाद है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध। नेक्स्ट है छायावाद की पृष्ठभूमि। नेक्स्ट प्रिय प्रवास। अगला है राम नरेश त्रिपाठी का योगदान। इसके बाद है पंत और प्रकृति। इसके बाद है राधा कृष्ण दास। नेक्स्ट है पंडित बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। नेक्स्ट है मैथिली शरण गुप्त की काव्य भाषा। नेक्स्ट है पंत का जीवन दर्शन। और इसके बाद है निराला की काव्य संवेदना। तो हमारे यहाँ पर ये जितने भी क्वेश्चंस थे वो सारे हमने देख लिए हैं और क्वेश्चंस के साथ हमने जो टिप्पणियाँ एग्जाम में पूछी जाती है उनको भी देख लिया, ठीक है। टिप्पणी जो होती है वो दस मार्क्स की पूछी जाती है। एंड thanks for watching. अगर वीडियो अच्छा लगा हो आपको तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, और जिनको इस वीडियो की ज़रूरत हो उनके साथ भी आप इस वीडियो को शेयर कर देना। और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, और ये भी बता देना कि क्या आप चाहते हैं कि मैं इनके आंसर्स भी आपको करवाऊं, तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, bell icon को ऑन कर लेना। Bye bye.